तो उतर प्रिदेश के कई जिलों में इंटरनेट सेवाएं बंद की गई हैं CAA के विरोध को लेकर हो रही हिंसा के चलते इंटरनेट सेवा बंद की गई है जिन शेरों में इंटरनेट सेवाएं बंद की गई है उनमें आगरा, अलीगड, मौ, मुजफर नगर, साहरनपूर, संभल, सिटी, इसके लावा मेरट, लखनौ, बरेली और गाज़बाद भी सामिन है जबकि पीली भीत में मॉबाइल इंटरनेट सेवा 24 घंटे के लिए बंद की गई है प्रयागराज में आज सुभा 10 बजे तक के लिए इंटरनेट सेवा बंद रहेगी उतर प्रिदेश के ये वो जिले जोकी अती समवेदन शील जहां पर जबरदस्थ इंसक प्रेदर्शन CAA के खिलाफ देखने को मिला इंजिलों में इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है माउ मुझदफर नगर, सारनपूर, संभल, मेरट, गाज़ेबाद, प्रयागराज ये वो जिले जहां पर इंटरनेट सेवा बंद की गई है तो CAA के खिलाफ हो रहा है जबरदर सिंसक प्रेदर्शन को देखती हुए ये फैसला लिया आ गया है इसके लाबा आज जो परिक्षाए होने वाली थी वो भी रद कर दी गई है, कैंसल परिक्षाए हो गई है इंटरनेट सेवा पर सीदे तोर परसर और आज भी तैयारी कुछ समाजिक संगठनों की और से की गई है विरोध प्रिदर्शन की इसको देखते हुए पुलिस परिशासन पूरा अलट है, मुस्तेद है और इंटरनेट सेवा पर रोक लगाई गई है फिलहाल, इंटरनेट सेवा बाधित है कल दोपैर से ही इंटरनेट सेवा बाधित है और 21 दिसंबर तक का जा रहा है कि उत्रप्रिदेश के इंजिलों में इंटरनेट सेवा बंद रहे की परिशानी लोगों के सामने लेकिन सोशल साइट्स पर किसी तरह की अफवा ना फैले महौल और जादा खराब ना हो इसको देखते हुए इंटरनेट सेवा बंद की गई है लेकिन कल जस तरह से राजधानी लखनों में हिंसक प्रदिर्शन हुआ उसके बाद बड़ा सवाल एक बार फिर से कानून विवस्था पर उठा मुख्यमंत्री बेहत सक्त नजर आ रहे हैं कल देराद भी मुख्यमंत्री की और से वीडियो कॉन्फरेंशिंग के जरीए सभी आलादिकारियों की बैठक ली गई जरूरी दिशा निर्देश ती एक कड़ी फटकार भी लगाई गई सीम योगी की और से क्योंकि एक बड़ा फैलियोर पुलिस का यहाँ पर कल राजधानी लखनों में रहा जस तरह से इंसक प्रिदर्शन हुए आगजनी की तोड़ फोड हुई पत्थर बाजी हुई और आगे स्थिती नियंत्रन में हो सके अफवाहें किसी तरह से सोचल साइट पर ना फैलें इसी को देखती हुए इंटरनेट सेवा पर रोख फिला लगाई गई है 21 दिसंबर तक इंटरनेट सेवा उतर पिदेश के कई जलों में बंद रहेगी लोमस जुड़ गए हमारे साथ लोमस इंटरनेट सेवा कब तक के लिए बंद रहेगी और कौन-कौन से वो जिले जिन्हें अतिसंबेदन सील कैटेगरी में डाला गया है जोहाँ पर इंटरनेट सेवा बंद रहेगी देगे मैं आपको बता दू कि अभी क्योंकि फिलाल पूरी स्थिती साफ नहीं हो पाई है और कल रात में ही साड़े नोवजे के करीब लखनों में भी इंटरनेट सेवा पूरी तरीके से बंद कर दी गई है और साथी कल जिस तरीके से जो हालात बने थे उसके बाद देखन यहां इन जिलों में बंद कर दी गई और साथी आपको बता देगी कि अभी भी हालात काफी नाजुब बने हुई है फोर्सेस को लगाए गए और आज क्योंकि जुम्मे की नवाज होनी है उसको देखते हुए हालात और भी देकावू हो सकते हैं तो उसको देखते हुए अ अधिकारियों से रिपोर्ट मांगी कहां चूख हुई है फटका लगाया गया और ध्यान रखने को कहा गया है जिस तरीके हालात बने है उसको काबू पाने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिये गए और साथी ये भी कहा है कि जो प्रदेशन कर रहे हैं जो हिंसा फै और उनी से जितना भी सरकारी संपत्ती का नुकसान हो रहा है उनी ही लोगों से वसूला जाएगा चली ठीक है शुक्रीया आपका जानकारी देने के लिए लोमा